तो आज बच्चों के tiffin box के लिए मैं आपके लिए एक और रेसिपी लेके आई हूँ। So welcome to episode ten of tiffin series, जिसमें आज हम बनाएँगे ये vermicelli, जिसे हमने बनाया है चाइनीज़ स्टाइल में। ये चिपकती नहीं है पहली बात तो tiffin में लेके जाने में, और ये आटे वाली vermicelli है तो हेल्दी भी होगी बच्चों के लिए। इसके लिए आपको सबसे पहले गैस ऑन करके एक पतीले में आपको पानी रख देना है, क्योंकि यहाँ vermicelli को हमने बॉईल करना है। जब ये गर्म हो जाएगा पानी, फिर इसमें एक चम्मच हम नमक डालेंगे और जाएगी इसमें एक कप vermicelli. यहाँ पे आप सूजी वाली भी यूज़ कर सकते हैं या आटे वाली भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे आटे वाली vermicelli यूज़ कर रही हूँ। अब जब तक ये बॉईल होती है तब तक हम थोड़ी सी सब्जियों को चॉप कर लेंगे। सब्जियाँ आप अपनी मनपसंद कोई भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे जो मेरे पास सब्जियाँ अवेलेबल थी वो यूज़ कर रही हूँ। तो सबसे पहले तो दो कलियाँ लहसुन की ली, उसको एकदम बारीक चॉप कर लिया। फिर प्याज को हम इस तरीके से लंबा लंबा काटेंगे। अगर आपके बच्चे ज़्यादा छोटे हो ना तो फिर यहाँ पे आप सब्जियों को एकदम बारीक काट के भी डाल सकते हैं, क्योंकि छोटे बच्चे मोस्टली क्या करते हैं, सब्जियाँ बाहर निकाल देते हैं। तो वो बाहर ना निकाल पाएँ और उनको पता भी ना चले कौन-कौन सी सब्जियाँ हैं, तो फिर आप सब्जियाँ एकदम बारीक करके डालिएगा। और अगर बच्चे थोड़े से बड़े हैं जो सब्जियाँ खा लेते हैं, तो फिर आप इस तरीके से लंबे लंबे करके सब्जियों को काट लीजिएगा। सब्जियाँ कट गई हैं। अब दूसरी तरफ यहाँ पे vermicelli भी अच्छी तरीके से बॉईल हो गई है। तो vermicelli को चेक करने के लिए आप स्पैचुला में निकालिएगा, किसी भी चम्मच से इस तरीके से कट करके देख लीजिएगा। अगर तो हो रही है अच्छे से, that means ये बॉईल हो चुकी है। तो फिर इसके बाद आप इसको इस तरीके से स्ट्रेन कर लीजिएगा। इसके बाद फिर हम टैप ऑन कर देंगे और ठंडा पानी इसमें डालेंगे। इससे ये ना तो चिपकेगी और दूसरी चीज़ ये होगी कि इसकी cooking तुरंत स्टॉप हो जाएगी। तो ये इसमें निकालने के बाद और बिल्कुल भी कुक नहीं होगी। तो इस तरीके से आप रनिंग वाटर के नीचे रख दीजिएगा और जब ये ठंडी हो जाएगी तो फिर इसको साइड में रखेंगे और उसके बाद गैस ऑन करके इसमें हम रख देंगे कढ़ाई। कढ़ाई में सबसे पहले तो हमें डालना है ऑयल। एक चम्मच आप रिफाइंड ऑयल का डालिएगा और ऑयल डालने के बाद फिर इसमें हम एक चम्मच के करीब बटर डालेंगे। इसके बाद जो लहसुन हमने चॉप करके रखा था वो लहसुन डाल देंगे। लहसुन को करीब आधे मिनट के लिए हम इसमें पकने देंगे ताकि बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाए पूरे ऑयल में। इसके बाद फिर जो प्याज थे, प्याज को इस तरीके से ना हाथ से मसल के डालिएगा। इससे क्या होगा, उसके सारे जो लच्छे हैं वो अलग-अलग हो जाएँगे। अब प्याज को हमें बहुत ज़्यादा ब्राउन तो नहीं करना है, हल्का सा ट्रांसलूसेंट होने तक पकाना है। जैसे ही प्याज का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा उसके बाद फिर आप इसमें डाल दीजिएगा गाजर। गाजर को भी हमें एक से डेढ़ मिनट के लिए पकाना है और जब गाजर भी थोड़ी सी हो जाएगी, सॉफ्ट आपको दिख जाएगी, उसके बाद तीनों शिमला मिर्च इसमें डाल देंगे। शिमला मिर्च डालने के बाद जाएगा इसमें नमक। नमक अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा, हमने वो बॉईल करते टाइम भी नमक डाला था तो वो ख्याल में रखिएगा।
इसके बाद इसको हम चला लेंगे और शिमला मिर्च को भी पकने देंगे। जब शिमला मिर्च भी आपकी अच्छी तरीके से पक जाएगी, उसके बाद फिर इसमें हम सॉसेज ऐड करेंगे। तो सबसे पहले जाएगी इसमें सोया सॉस, एक चम्मच के करीब सोया सॉस डाल दीजिएगा। फिर टमाटो केचप डालेंगे। ये हॉट एंड स्वीट है तो इसलिए मैं चिली सॉस अलग से नहीं डाल रही हूँ। अगर आप नॉर्मल वाली केचप डाल रहे हो तो आप थोड़ी सी चिली सॉस भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा विनेगर और थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर ऐड करेंगे। इसके बाद इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद जो vermicelli हमने बॉईल करके रखी थी वो डालेंगे और वो डाल के भी इसको अच्छी तरीके से हम मिक्स कर देंगे। बहुत ही ज़्यादा सिंपल रेसिपी है, सुबह की भाग दौड़ में फटाफट बनने वाली रेसिपी है ये और बच्चों को बहुत पसंद आएगी। अब लास्ट में अगर आप चाहें तो यहाँ पे जो मैगी का टेस्ट मेकर आता है वो डाल दीजिएगा। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और वो जो एक खुशबू आती है ना, वो बच्चों को बहुत पसंद आती है। तो अगर अवेलेबल हो तो ये ज़रूर डालें आप। बस अब इसके बाद मिक्स करेंगे और बढ़िया सी हमारी रेसिपी बनके एकदम तैयार है। होप आप सभी को ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये tiffin सीरीज़ कैसी लग रही है।